वाहे गुरुजी का खाल सा वाहे गुरुजी की फते गुरु प्यारी गुरु सुवारी सन्मान जोकसा संग जीयो अज दास सिरी जब जी साब जी दी चल रही लड़ई वाद कथा दे पर संग दे बेच आप सारिया संगतन दे नाल अकाल मूर्थ अजूनी सैपं इन तेन जो ना शब्द है कि बहुत गहर गंबीर है इना दी एक तिल मत्र बचार आप सारिया संगतन दे नाल संचा करदा है गा आप सब तो पेले हैं अपना काल पुर्ख जी दी बचार कर दे हैं कि जड़ा काल पुर्ख है गाना उदा स्रूब के हो जया है तो गुरुनान कसा मराज इसनों जब जी सावदी बचे जड़ा है वो दस्या है कि एक ओ अंकार सतनाम करता पुर्ख निर्पो निर्वैर ते अगे मारे केंदे अकाल मूर्थ पाव उस प्रमेशर दी जड़ी हना मूर्थ तो पाव है हूंद अकाल है अकाल था पाव की हैगा कि ओ खस्ती जड़ी सम में तो वहर रेंड दी है गी है जिमें हना अपना थोड़ा जया एस अक्षर नू समझन तो पहला हना एक गुर्णानक सा मरदा शब्द हैगा मारूर आग देगेच ओदे हना थोड़ी दर्शन कर लेंजे है और मरज लिख दे आ के अर्वद नर्वद तंधूकारा तरना ग पौन ना पानी उपत खपत ना आबन जानी खांड पताल सब्त नहीं सागर नदीन नीर बहाएंदा ना ताद सुर्ग मश प्याला दोज को पिष्ट नहीं खैकाला नार को सुर्ग नहीं जम्मन मरना नांको आय ना जाएंदा ब्रह्मा विशन महेश न कोई अबर न दिसे की को सोई नार पुर्ख नहीं जातना जनमा ना को दुख सुख पाएंदा ना ताद जती सती बनवासी ना ताद सेद सादक सुख वासी जोगी जंगम पेखना कोई ना को ना थ कहाएंदा जाप तप संजम नाम बर्त पूजा ना को आख बखाने दूजा आपे आप उपाए बिक्से आपे कीमत पाएंदा ना सोच संजम तुलसी माडा गोपी कान ना गवगुआला तंत मंत पखंड ना कोई ना को बंस बजाएंदा कर्म तर्म नहीं माया माखी जात जन्म नहीं दिसे आखी ममता जाल काल नहीं माथे ना को किसेते आएंदा नेंद बेंद नहीं जीओ ना जिन्दो ना तद गोर्ख ना माशंदो ना तद ग्यान त्यान कोल उपत ना को गणत गणाएंदा बर्न पेख नहीं ब्रह्मन खतरी दोवना दोहोरा गव गईतरी होम जग नहीं तीर्थ नावन नाको पूजा लाएंदा, नाको मुदला, नाको काजी, नाको शेख मशाइक हाजी, रेयत राओ ना होम में दुनिया नाको कहन कहाएंदा, पाओ न पगती, ना शेव शक्ती, साजन मीत बेंद नहीं रखती, आप पेशा आप बन जारा साची एहो पाएंदा, बेद कतेव, ना सिम्रत शास्तर, पाठ परान उदे नहीं आसत, कहता बगता आप गोचर आप लख लखाएंदा, जा तिस पानाता जगत उपाया, वाज कला अडान रहाया, ब्रह्मा बिशन महेश उपाये, माया मोब दाएंदा, बिरले को गुर्शवद सनाया, कारकार देखे हुक्म सवाया, खंड ब्रहमांड पताल रंबे, गुपती परगटी आएंदा, तांका अंतना जाने कोई, पूरे गुर्थे सोजी होई, नानक साच रते विसमादी, विसम पै गुण गाएंदा, देखो एस शवद देवेच हना गुर्णानक साब माराज ने, सारे ही पेद जड़े हना खोल के रख देते हैं, पाव की है कि शवद पामे लंबा हैगा, पर एस शवद देवेचे गुर्णानक साब माराज ने ऐसे गुजे राज जड़े परकट कर देते हैं, तां जो होना सेख एना पावानू सैज देवेची समझ सके, कि जड़ा वाहे गुरू हना उपहला भी आप एक को एक सी, क्यों वाहे गुरू जड़े हना उँ हमेशा ह एक को एक ने कोई दूसरा बरहमेंट बेच कोई ने, एस सारी जड़ी रचना हना उस परमेशर दी है, इससे करके हना मूल मंतर दे बेच, उस वाहे गुरू जी ने हना काल मूर्थ कर गेट, कहे कि जड़ा हना गुरू नानक साब माराने सानू तस्या हैगा, पाव की है के वाहे गुरू जी देहनना दो स् रूप मनने या, एक ता हन्दि या अकाल मूर्थ, दूसरी हन्दि या काल मूर्थ, अब आहना सब तो पेलना काल मूर्थ दे थोड़े दर्शन कर दें Chicago कि जमेहन low काल दा मतलब हनदा हैगा के समा लेकन अकाल दा मतलब हनदा समय तो रहत, समय तो पीला इस करके अकाल रूप दा पाब रेख तो नियारा, जिदी विच ना त वहीज़ु दा रूप ना रंग वा ना रेख खर्जिस्त्अना प्रम्ोली जड़े हैं उपरहहां गया जैंडोंवाधे अपने आप्धी अप्णे आप जाने के वहिग्रु जी हुमेशा हना सत्चonne अनचत नग्य ईत्पेच रहें दे तुसने अकाल मूर्ट देविट मूर्ट दा पाभूंदी होंद वह वाही गुरुदी जड़ी होंद हना वह हमेशा ही सत्चत अनांत दी है जिमें थोड़ा जा पाभ आपा समझ लेनेया के संत्व पैश्र सेंग जी राड़े साब बाड़े होए या एक वार उसंगत नूं तस्दे से कि जिमें हना सैंस ने बड़ी तरक्की की ती या प्रदार्थ तोड़ तोड़के हना जड़ा आखरी प्रदार्थ कर दिया है उन्हों अनूं आख देया कि इन्दे फर्ज करो हना अप वाही गुरुदी अगर थोड़ा जा खोज कर देया तो अनूं जड़ा हना ओ समेर पर पर बद तोड़ दे तोड़ दे ऊद एक अनूं कड़ लेए पाव शूकम है सा कि अधे उदा भी हना जड़ा जीरो हैगा है सा ओवी परिमेशर दा जड़ा हना रूप हैगा ओजना शूकम हैगा कि उख कलपना तो पर है क्योंकि वाही गुरुदी आखना ख्याल तो पर है जीरो हना जीरा बिलकुल है ओ भी वाहिगुर्दे पती तोष्वा पाब की अगर सैंस एथे तक भी पोजेवे हना जितों सैंस खातम हों दिया उतों परमेशार दे जड़ी हना समझे शुरू हों दिया ये महंपुर खाने बचन है गिया इसे करके है ना वाहिगुरुजी ख्याल तों परेया कलपना तो परेया इसे करके गरवानी वेच जो वाहिगुरुदिया जो भिशेषता मांदसिया गेया चो शक्ति अगामरिASS यि है अगोचर है अलख है ते अपार है प्अरह वार तों इते नर्गन रूप दे बिच न वाही गुरु जी जड़े हूं देया, वो अपने गुणा दे समेथ अपने आप दी खालत दे बिच ओध पोत रहें देया, पस इन्ना की हना आप इस पावनू ले सकते हैं, क्यों ए जड़ी वाही गुरु दा नर्गन रूप दी अकाल मूर् किस तरह हुं दिया, इन्नों हना सी वाही गुरु जी दा सर्गन रूप करके मन लेंदेया, जड़ी काल मूर्थ है, पाव की है कि जड़ो हना वाही गुरु जी दे अंदर इच्छा जा फुर्ना बनदा है कि मैं एक तो अनेक हो जमा, फिर वाही गुरु जी जी जड़ो न माया आखे देया, जी में महापुर्खां दे बजना कि जड़ी माया हुं दी हो ना एक रब दी शाया हुं दी है, पर एक जड़ा हना माया ता पसारा है गा जा रंग तमाशा है गा एक प्रमेशर दी मोज दे बच चालता है गा, इस ते हना प्रमेशर नर्गन ते सर्गन द देख दियो शक्ति फिर एनु देख दी खोश हुंदिया पर अपने आपनु एस तुमाशे तुम भी परे रख दी है इनु अपना सद्धे तौर ते उस वही गुरु जिदी मौज आख दने सब सारी एस थोड़ा अपना महपुर्ख दी आख देख द के मौज आख दे आ की체적 जिसीया जैन किन में उसी निगे नसरी फिंस्दुम आख दो औरी किया आख दो जिस्द गोजों आख दो द आखे पेंली किए मिदेख दा आख के तो सतोल ज़िग तेन गुणी माया ह have एन्या ज़िड़ाancing समेल वानदा है गा इन्नुः प्रकृतितात पेदन देयों दूसरा की हुन्दा तूसरा हन्य महत्वतात हुन्दा एंक हुन्दा एजड़ान न महत्वतात हुन्दा है गा ज़िगी गारी ढूर्णाद टिक्wirव्ध थो फर्मेशर थो बखरेमा जैं जीव आत्म परमेशर बखरेमा एको स्ख divya करते खम्लाबग. एदे बेच फेर हना एनू तन्न मांतर तात कह देंदे हैं एदे बेच की आजन्दा एकता आजन्दा रूप दूसरा शाब्द तीसरा एदे बेच आजन्दी गंध चौथा श्पार्षत पंजमा एच आजन्दा रास फिर एसे हना पुतले दे अंदर फे पंच कर्मेंद्रे एदे बेच की आजन्दा जिम्हें अपन देख दे अखा आजन्दी यां नाक आजन्दा कान मु जान्द चमडि आजन्दी यां फिर इसे ही पुतले दे अंदर ना पंच दूत आजन्द वो की एकता काम करोध लोग मोते हंकार फिर इस तो ओक है हना थोड़ी अपन जानका सारी देख देंगे इसाद बच्चों फिर पंच महा थता दा जड़ा हाँ सवर्णू ग्यान हो जहांदा जय सारी में नजना servika पिरमीर किलाता है हैं मिट्टी साथ साथ जालत आए जा गया प्रघ्न ता ना एक परश्ट आ आए जांदा ना एक होंदा यह जाड़ डें अंदर चेतन सता की आसी आ प्रख माना देङा तो वाग्य एज्वेट की रहांद जड़ा आ जानदा है गा मान ये जड़ा मान है गा एबी पंजा पच्ची जड़ियां प्रकेरती हाना एदे बेच गिनयां जानदा है गा एबी एक हना जो शूखम तात है गा उस दी उपज होंदा है गा मान जड़ा है जिड़ा माया ओं तैना रूप मनने जानदे एक ता हुंदी जड़ चेतन तै तीसरी हुं दिया शूखम जड़ा माया हिंदी जड़ा माया प्रकेरती है प्सारा बेचर्पर माया जानदा है जाद तक वही गुरुड जी। न भुर्णा राइनदा है। तो ज़ंदो वही गुरु जी हम शब्सक्रा राइना वन्या आया है तो उसे पर हाध जड़ी सब तों बड़ी गाल है कि इंदे भी एक एक राके ना वानदा उस परमेशर देवे टेल मात्र, देखो एड़ा बड़ा हना वाही गुरू ब्यांत हैगा, के तेल मात्र माया जड़ी हना परमेशर देवे रहें है गिया, पाव की एक इच्छा बाकी वाही गुरु दा पसारा जेड़ा हैगा वो ता इससे करके ओनों देवत्याने नेत नेत ब्यांत कहा हैगा कि ओ प्रमपर है ओ शक्ति देड़ा पाराबार है परे तो परे है पाव की यह अटल सचाईया वो से शक्ति दे अंदर जड़ी हमेशा ओदे बैचे जड़ी है एक रस रहें दी है इस तो बाद है जड़ी वाही गुरु जी यह अजूनी यह पाव की यह जुना तो रहत शक्ति है गिया उन्हें देखो जड़ी चीज है जून दे बैचे होंदी है वो दे बैचे अपाँ देखे देए एक अता वो दे बैचे है पहले चक्कर होंदा है गा चक्कर की होंदा है कि वो चीज जड़ी है पहला कोश होर होंदी या फिर समापा के होर होंदी या पर एजड़ी चीज है ये होड़ी होड़ी अपना जड़ा है जिमें बदल दी जान दी है तो अपनी बनावट भी बदल दी जान दी जिमें गरवानी इंदर के शब्द है कि म मनुख्खा देखी देवे चाएं यह जड़ा प्रबर्ते नुँ चक्कर कैदन देखें पर देखो अगर आसी वाहिगुरु ची देखिए कि वाहिगुरु बेच भी यह चीज हों दिया कि जड़े है ना वाहिगुरु जी पहलना कोश होर सी होन हो रागा कोश हो रहां गे पर आद पूर्ण मद पूर्ण अंत पूर्ण परमेशरे ओ आद पाब शुरू बेच भी परमेशर पूरे से गे मद बेच भी पूरे आ ते अंत दे बेच भी पूरे आ पाब की है गए को ओ शक्ती जड़े ना आप पे आप दी ही है एक को ही एक रस एक हालत दे बेच रेंदी ह जमें कल गी तर मरज ने फरमाया है कि जमी जमान के बिखे समस्त एक जोत है ना काट है ना बाद है ना काट बाद होत है ना हान है ना बान है समान रूप जानी है मकीन और मकान अपर मानते जमानी है अगे अगर हना जुननी दी कल कर दें तो इदे बच की होंदा यां, पर झाल लां,ुर्ट पर जो दए और वाहिगुरुजी जड़े है गया, वो हमेशा ही इना चक्रां तो रहत रहन बाड़ी एक अजाद हस्ती है गया, इसका रिखना वाहिगुरुजी अजूनी होंदे है, तीसरा की होंदा है का कि वाहिगुरु बिच वर्ण नहीं होंदा, जिमें असी देख दे हैं कि जिनने भी जो माया दी रची चीज को ततने बनाई यो है गया, वो बर्ण दे बिच वजड़ी या, वो बंडी जा सकती है गया, जिमें गैस ता एक है, लेकन इना गैस सांदे बिचों वासी है ना, कैई गैस सांदे वो अलाग अलाग कर सकते हैं, जिमें जंगल ता एक है, लेकन टुकडे तो रहत है कियों वाही गूरु जी हमेशा अखांड रहेते हैं और उना दा हना एक तो नेक रूप हो के वी ओ प्रमेशद दी जड़ी शकती हना ओ अख़ांड है गिया ते जिमें आपां देख देया कि जड़ीया जुननी चीजा होंदी है इना बिज़ जात भी होंदी है जिमें मनुखा जात लालो पशू जात लालो पंची जात लालो जाओं होर कईंत तरह दे जड़े कीडे मकोडे जानबर है इना दी जात हुं दिया पर अगर आप आप वाही गुरु बचे चीज देखनी चाहिए कि वाही गुरु बचे इस तरह नदा है क्योंकि वाही गुरु जी दे बचे ए चीज कोई नहीं हुं दि इससे करके वो शक्ती जड़ी है न एक पंकार कहों दिया अगर वाही गुरु बचे जात नहीं है गी तो फिर पात नहीं है क्यों कि हरे एकचीज बचक्षे ना पीटी दर पीडी अगे तोगे चीज बढ़ दिया पर प्रमेशर बचे चीज नहीं होंदी क्यों क्यों कि रब तोगे ना रब पैदा नहीं होंदा है इससे करके ना वाहिगुर जी हमेशा अच्छाल मूर्त रेंदे है पाव कि उना दा जो रूप हना हमेशां उहो जहा ही उरेंदा हैगा ओधे उते किसे तरांदा जड़ाना कोई असर नहीं है क्यों ओधे बिचे पैदावार कीती है या ए असर जहां जो भी अपना कहने है समा बगेरा एक प्रमेशर ने खोद बढ़ाया है इसे करके ओधे वो शक्ति अकाल कहोंदी है क्योंकि ओधे बिचे समा नहीं होंदा है अगला जड़ा है वाहिगुरुजी सैभ भंग है पाब की है सुत्ते परकाश है वो शक्ति जड़ी है किसे तो कुछ तागत नहीं लेंदी है अपने आप तो परकाश मान हैगी है पर वाहिगुरुजी जड़ी रचना है कि यहना ओ सारी जाड़ रूप है उन्हों ओ वाहिगुरुजी परकाश मान कर दे है चाहे सूर्ज है, चंद्रमा है, चाहे कोई भी चीज है हरे एक चीज एक दूसरे उते निर्पर कर दिया ता ओ दी एह होंद जड़ी चल दी है पर हुन प्रमेशर दी जड़ी अचाल मूर्थ है ओ अपने आप दे बिच सुत्य परकाश है पाब की ओ शक्ति अपने आप तो परकाश मान है गिया पर ओ अपने आप तो परकाश मान होंदे वावजूद भी अधरेश है शूखम है अत्षूखम है कलपना बिच नहीं आ सकती साड़ी सोच चेनी साड़ी ग्यान इंद्रियां तो परेदी शक्ती है जिन्म उसी शो नहीं सकते जेदे बारे असी है ना कुछ कह नहीं सकते वो शक्ति इसे करके हिना अपने आप दे बिच साब तो बड़ी कहों दी है जिन्म गुर्णानक साब ने किया है कि जाब पाव की ओ जपन जोग शक्ति है गिया युमें वाही गुर्ण जी ने तत बनाया वो फ़ए पंच ततां तो सारी रचना पैदा करती है और वाही गुर्ण जी आप शक्ति किसे तत दी मताज नहीं है क्योंकि तत परमेशर ने बनाया इसे करके ए शक्ति जड़ी है ना ततां तो रहता है गिया जाएंगों केलो के इन वसी है न परमता ताक देया जाओं के एक एलो सारी सश्टी दा मूल हैगा ए शक्ती सरेक चीज दा अदार हैगा एदे आसरे दे उत्ते हैं न क्रोना ब्रैमन जेड़े है एदे इको ही अशारेते लगातार चल देया ते सारी जो रचना वाहिगुरु जी दी बुणाई होई है एस सारी रचना नू वाहिगुरु जी जड़े हैना अपने एक सूत दे बैची एक परवंद बैच लेके चल दिया किसे दावी हना एदे बच कोई दखल नहीं है चाहे कोई जिनना मर्जी अपना कल्पत कर लवे के ए चीज इस तरह हुंदी पर नहीं क्योंके वाहिगुर जी दी जड़ी हना रचना है गिया दे सिस्टम दे बच आना अगर कोई थूड़ा बोता अपने दिलों जिनना मर्जी कोशश करके देखल बे परबारतन करन दा जतन करे पार वो परबातन करने सकता अगर ओ जड़ा हना अपना पूरा जोगर लावी दवे तो ओ दा सेटा जड़ा हना फिर प्याने कम निकलता है क्यों कुदरत न किती शेड़ शाड़ हमेशा ही जड़ी हना आदमी नो मेंगी पेंज दिया पर इससे करके हना वाही गुरुदी बनाई रचना जो कुदरत दे बेच है उसनो असे नजरी न देखना है गा जिमें गुर्णानक साब जी ने आख्या के बलहारी कुदरत बसे जा तेरा अंतना जाई ले खिया इससे करके हना गर्वाणी दे नदर इस सारा जिनरा भी ब्रह्मन दा पसारा है गा उननों बड़ी सहज दे बेच सणू समझाया गया गा ता जो असी हना वोस पसारे नों तक ही ये ति जिमें गर्वाणी दा फरमाण कमाश बलहारी कुदर तो भसिया तेरा अन्तना जाई लेक्या जिमें वही गुर जी अपने बसारि नों देखे बधिक्स देखोशु हो जेना असी भी हैना वहिज गुरू जी खुद्र्सन नों देखे प्रशान हो यह लेकंन इए मान चे कदी ना ले यह जिमें बीर सेंग हो ना ने बड़ा सुन्दर लेख्या क्यों होया ते की कुँ होया खपखप मरे स्याने ए तेरा पवेक्यों जिन्दे जितरा पूर महाने पटकन शडल रटकनला एको खी भी हो सुख माने होशा नालू मस्ती चंगी रख दी सदा टकाने बस ए जड़ी चीज आ हना ए सानु गर्णानक सा मराज ने समझाई या ते इसे करके गर्वानी दे अंदर हना ए सपसारे नू बड़ा खोल के दास दता हैगा के वाही गुरुजी जड़े हना वो चल में ले चल के चांदना तारा सूरज करना विज लगे नारा कथी कथों चैनने कोई पूर रहा मन पाएंदा पाब की है के जड़े वाही गुरुजी हना बस ओ शक्ती जा ओ दी कुदत जदो मननों पाउंदी है गिया ते मनोखदा जड़ा हना ओना हैगा एस दुनिया दे अंदर वो सफल मन्या जान रहेगा बस गल एन्नी है के जरूर्थ है ओ सकाल पर्ख जीदे नार अपने मन दी अपनी सपेरि जड़े है ओ अथ प्यार कर दे या ते अपने आप दे बिच ओ जीड़ी शक्ती है गी या ओ उस प्यारे नू इना उच्छा चक देन दी या जा यहों कहले कि ओधा रूप कर देन दी या तो उन्नों सदा दिया खुशिया ते सदा दा मान बख्ष देन दी या जमें गर्मा है कि ऐसी लाल तुद बेन कौन करे गरीब निवाज गसाईयां मेरा मत थे शत्र तरे सो इन ने बचन करदा हुया दास खेमा दा जाचक है जी हुईया पुला चुकांदी खेमा मक्षणी सो फते बलाओ जी वाहि गुरुजी का खाल सा वाहि गुरुजी की फते